बूर्वागिन दोस्तों देखिया है यह सारी गाड़िया कल मंडी से भरी है यह माविर वेयर हाउस के लिए मंडियां से तीन किलोमेटर पड़ती है यह एक जो सोलर डायर दिख रहा है यह अराइवल का है बाकी यह सारी गाड़ी एक दो यह तीन यह चार यह पाच यह पाच गाड़ी मंडी से भरी है यहां के लिए करीब अभी तो लेबर हैं आए नहीं काट अभी स्टार्ट नहीं हुआ है यारा बज़े करीब काटर स्टार्ट होता है फिर उसके अद्काम स्टार्ट होगा पर मतलब छे गाड़ी का माल था तो पाची गाड़ी लग पाई है कल माविर वेरा उसके लिए और सभी गाड़ी 10 टार जो भी दिख रहे हैं आपको इसमें साड़े 400 कट्टे डले आए औ और एक कट्टा 61 किलोगाल अब करीब साड़े साथा इस अथा स्टार इस टन वजन दस टार में और बारट आर में 500 गट्टे उसमें करीब 31 स्टन वजन अभी तो यह वाला वेरा उस पैक हो गया यह जो दिख रहा है सामने वाला यह वाला वेरा उसमें माल चालू है सेकंड चेंबर में और यहां पर शौटेज आ नहीं रही है दस से बीस किलो मैक्सिमूम या तो फिर तीस किलो उससे जादा शौटेज नहीं आ रही है गाडियों में और पचास किलो की छूट है उससे उपर जूपी आएगा पैसा कटेगा माल का अभी करीब 24-25 सो यह हूँ चल रहा है अभी एक सो तीस रुपे पर टन का भाड़ा है तो दस टायर में आपका बन जाता है करीब 32 रुपे की रिपोर्ट 32-33 की जिसमें से आपको डीजल लगना है 700 रुपे का 500 ड्राइवर के अलब आपको इसमें बच्चे के 2000 रुपे एक दिन में एक ट्रिप और यह पूरा महीना काम चलना है अब में भी चलेगा जून भी चलेगा और बारा डायर में आपको करीब इसमें पच्चीस सो से 2700 रुपे की बच्चत आती है अभी मैं आपको पता हुआ इसका पूरा कैलकुलेशन अभी निकालके अभी करीब साड़े दस बज़ रहे है अभी तो काटा स्राइट नहीं हुआ है लेबर भी नहीं आई है मैं अलब दो तीन बच तक करीब गाड़ी खाली होगी और अभी तो मंडी में बहुत अरायवल आके है मैं यहां से मैं अलब दो कल और परसो तो मंडी बंद है सैटर संडे मंडी बंद रहती है पर काम तो चलेगा क्योंकि बहुत अरायवल है और माल भी पड़ा है यहां तो शाम हो जानी है अभी सब गाड़ियों को तो रात मी भरेगी कल भी सब गाड़िया रात मी भरके फ्री हुई थी एक बारा एक बज़े क्योंकि शाम में और दिन में बहुत जाम लगा था मंडी में अरायवल की गाड़िया फिर लोडिंग की गाड़िया हैदराब दो मेन से करीब चलते आ रहा है आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए शेयर करिए लाइक करिए और भी इंट्रेस्टिंग वीडियोज आनी है वसा फॉलो करिए थोड़ा सपोर्ट करिए चैनल को और भी वीडियोज लाने वाला हूँ पर्मनेंट वर्क के बारे में लोक लेगे अभी अपना जून के बाद से और नया काम चाल हुएने वाला है नाकपुर लाइन का तो जरूर फॉलो करिए आपको अपडेट्स मिलते रहेगे थैंक्यू